अपनी प्रीविएस वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया था अपना फुल वीक वर्काउट रूटीन आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी फुल वीक हैल्दी ब्रेकफास्ट रेसिपीज फॉर वेट लॉस 6 recipes for 6 days क्योंकि 7th day होता है cheat meal दे उस दिन जो आप कमन करें आप खा सकते हैं लेकिन ये breakfast recipes nutrition value के साथ आपको काफी time तक फुल फिल करवाएंगी सो चलिए देखते हैं first recipe which is chocolate oatmeal मीठा खाने की craving हो तो ये recipe आपकी requirement को पूरा करेगी इसके लिए मैंने लिये है quarter cup instant oats और थोड़ा सा गरम पानी डालके मैं इसको moist कर लोगी अगर आपके पास rolled oats हैं तो 2-3 मिनट तक आप उसको पका लें पानी में उसके बाद मैंने इसमें add कि cocoa powder हलका से इसको mix कर रही हूं और उसके बाद डाल देंगे दाल चीनी powder थोड़ा सा डालेंगे vanilla essence like 2-3 drops उसके बाद मैं इसमें डाल रही हूं protein powder यह आप skip कर सकते हैं अगर आपके पास नहीं है तो pink salt add किया है one pinch one spoon peanut butter और एक चमश डाला है मैंने honey का उसके बाद थोड़ा सा डाल दिया है इसको अच्छे से mix कर लेंगे दूद आप अपने requirement के accordingly और भी डाल सकते हैं को को पाउडर आपको चॉकलेट का टेस्ट देगा लेकिन उसमें sugar नहीं होती है healthy fats के लिए हमने इसमें peanut butter तो डाला ही है साती इसमें डाल रही हूं walnuts और almonds fruit आप अपनी मर्जी का को लेकिन चॉकलेट खाना तो पसंद है एक बार इस रेस्पी को ट्राइ कीजिएगा आई होब उदे की तरह आप लोग भी ओर्ट्स खाने लगेंगे second recipe है egg pasta अगर आप eggs नहीं खाते हैं तो आप टोफू या पनीर भी यूज़ कर सकते हैं पास्ता को creamy texture देने के लिए हम काजू का paste यूज़ करेंगे इसके लिए आप whole wheat या फिर सूज़ी से बने हुए पास्ते का ही इस्तेमाल करें तो पानी करम किया है थोड़ा सा डाला है इसमें salt और oil डाला है पास्ता डाल दिया है इसको boil होने के लिए रखेंगे थोड़ी दिर में चेक करेंगे अगर पास्ता आराम से कट रहा है तो य रेडी है और इसका पानी सारा हम ड्रेन कर देंगे अब एक पैन में बिल्कुल थोड़ा सा ओय लिया है उसमें डाला है बारी कटा हुए गार्लिक थोड़ा सा इसको हम सौटे करेंगे और इसके बारी कटे हुए अनियन थोड़े से ट्रांस्पेरेंट हो जाए उसके बाद तोफु भी डाला है थोड़ा सकते हैं फोड़ा सालट फेपर एड़ किया है दो मिनट के लिए इसको ढख कर पकाएं सबुस्दे कीविट गृट वेड्ल भाष् nem fighting last को थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ शिफ्ट करके अपने लिए बहुत ही टेस्टी मील्स रेडी कर सकते हैं बस ओयल का कम से कम इस्तेमाल करें एक्स्ट रेसीपी है किड्नी बीन सैलड तो इसके लिए मैंने राजमा को पहले से बॉयल करके रखा है अब लिया है मैंने पैन में एक छोटा चमच ओयल का उसके बाद उसमें डाल दिये हैं लंबे लंबे स्लाइसिस में कटे हुए अनियन्स और टोमैटो थोड़ा साइन को सौटे करेंगे उसके बाद इसमें एड़ करेंगे हम स्वीट कॉण्स राजमा एड़ कर रहे हुए हुमें बॉयल किये हुए साथ इसमें एड़ कर दिया है टोफू इन तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे तोड़ा सा लेमन जूस और बस आपका हेल्दी ब् आप राजमा, वाइड चना, ब्लाक चना को बॉयल करके फ्रीज करके रख लेते हैं तो ब्रेकफास्स बनाना बहुत इजी हो जाता है फोर्थ रेसीपी है मूंग दाल चीला, वेरी टेस्टी और हल्दी ब्रेकफास्ट इसके लिए मैंने साबुत मूंग को ओवरनैट के लिए सोक करके रखा था तो देख सकते हैं आप कैसे फूल गई है वो और इसमें मैं एड़ कर रही हूं पालक के कुछ पत्ते साथी ग्र ग्राइंट कर लेंगे डाल के साथ ग्राइंडर जार में मैंने डाल दिया है गारलिक और जिंजर और साथी डाल दी है ग्रीन चिली पालक के कुछ पत्ते थोड़ा सा पानी एड़ कर लेंगे ग्राइंट करते वक्त इसमें जादा पानी एड़ ना करें चीला बनाने के लि चेला के लिए उसके लिए डाला है एक पैन में थोड़ा सा ओयल जीरा डाला है प्यास डाल दिये उसके बाद इसमें अड्र कर देंगे हम टमेटो पोटे वज़ाएं Tomatoes अच्छे से soft हो जाएं उसके बाद हम इसमें add करेंगे पनीर के कुछ pieces जिनकों की हमने पतला काटके रखा है अब यहाँ पे flavor को enhance करने के लिए आप आमचुर powder add कर सकते हैं चाट masala डाल सकते हैं मैंने यहाँ पे डाला है गरम masala powder अब इसको अच्छे से mix कर दें तो आपकी filling ready हो गई अब इसे उतार के चड़ा लेते हैं तवा चीला बनाने के लिए थोड़ा सा oil मैंने तवे पे डाला है और brush की हरब से इसको अच्छे से spread कर लूँगे अब तवे के उपर मूंग डाल का बैटर डालेंगे और इसको हलके हाथों से spread करना शुरू करेंगे आपको ज़्यादा pressure देने की ज़रूरत नहीं है बहुत ही lightly अगर आप इसको करेंगे तो भी अराम से फैल जाता है इन सारी की सारी recipes में मैंने प्रोटीन को ज़्यादा से ज़्यादा इंकलूट किया है और मूंग डाल का चिला तो enriched protein है बस cover करके इनको पकाते जाएं और साथ की साथ पलटते जाएं दोनों तरफ से इनको अच्छे से से शेक लेना है और आपके चिलाज रेडी हो जाएंगे और ये चिला तो अगर आप filling के साथ बच्चों के lunch box में देते हैं तो उनको भी बहुत ज़्यादा पसंद आता है चाट बनाके भी खा सकते हैं और breakfast में आप मूंग डाल के दो या तीन चिला अराम से ले सकते हैं एक्स रेसिपी है चिकपी सैलड इसके लिए में वेजटिबल्स का ज्यादा यूज कर रही हूँ मैंने ली है यहां पे गोबी गाजर और साथी में डाल दी है यहां पे फ्रेंच बीन्स salt add किया है पानी में थोड़ा सा इसको boil करेंगे like 2 और 3 मिनट से इसको हम blanche करेंगे इसके बाद हम gas कर देंगे बंद और इसके बाद इसका पानी सहरा drain कर लेंगे और इसको excite पे रख देंगे तड़का ready करेंगे इसके लिए pan में लिया है थोड़ा सा oil बारी कटा हुआ प्याज डाला है थोड़ा सा इसको saute किया है उसके बाद डाल दिया है इसमें कटे हुए tomatoes साथी मैंने add की है लंबी कटी हुई capsicum और बाकी जो सबजियां हमने ब्लांच की थी वो भी मैंने साथी में इसके डाल दी है और इसको थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे और ढखकर इसको 2-3 मिनट तक पकाएंगे बहुत ही easily और जल्दी बनने वाली recipes हैं ये इसका lid हमने उतार दिया है तो बस इसमें डाल देंगे white चना जो हमने पहले से boil करके रखे हैं साथी डाल दिया है salt, jeera powder add किया है साथी black pepper powder add किया है अच्छे से इसको mix कर देंगे और last में डाल देंगे lemon juice तो बस ये breakfast भी आपका ready है vegetables को कभी भी जादा cook ना करें जितना आप इनको raw खाएंगे उतनी ही इनकी nutrition value जादा होती है ओवर cook कर देने से इनके nutrients खतम हो जाते हैं लास्ट recipe है stuffed omelet और stuffing के लिए आप अपनी मजी के vegetables चूज कर सकते हैं मैंने लिया है यहाँ पर mushrooms को एक पैन में थोड़ा सा oil डाला है और कटे हुए mushrooms डाल दिये हैं अब डाल रही हूँ मैं इसमें थोड़ा सा salt, black pepper add करेंगे और बस दो ही चीजें डाल के अब इसको अच्छ के लिए ready हो जाएगी omelet बिनाने के लिए तवा मैंने चढ़ा दिया है अब फटा फट एग्स को बीट कर लेते हैं दो अंडे लिए हैं मैंने यहाँ पे और साथी इसमें डाल रही हूँ बारी कटा हुआ प्याज धनिया पता एड़ किया है साथी ginger डाला है बारी कटा तो बस तवे पे थोड़ा सा oil डाला है उसे spread करके बीट की हुए eggs डाल दिया है उनको भी तवे के उपर अच्छे से फैला दिया है अब इसको cover करके एक से देड़ मिनट तक हम medium flame पे पकाएंगे फोड़ा साम इसको उठा के देख लेंगे अगर ये छूट रहा है तवे से तो ओमलेट रेड़ी है तो बस इसकी फिलिंग कर देंगे मिश्रूम के साथ तो आपका ये breakfast भी रेड़ी है अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शूर कीजेगा अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो do subscribe to my channel तो मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ तिल दें बाई, take care and stay healthy